Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग रेलवे एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए मॉडल सेट संख्या 24 देखने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना सबसे अधिक है। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी को निम्नलिखित में से किस एक शासक ने दीवानी प्रदान की थी? तो देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी को ये शाह आलम द्वितीय ने दीवानी प्रदान की थी, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 31 दिसंबर सन 1600 को जो है ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, भारत पर आक्रमण करने वाला किस ईरानी शासक को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है? तो देखिए ईरान का नेपोलियन जो है ये कहा जाता है नादिर शाह को, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री है, नादिर शाह का सेनापति निम्नलिखित में से कौन था? तो देखिए नादिर शाह का जो सेनापति था वो था अहमद शाह अब्दाली, ठीक है, अहमद शाह अब्दाली जो था ये नादिर शाह का सेनापति था, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अभिकेंद्र बल निम्नलिखित में से किसे कहा जाता है? तो देखिए अभिकेंद्र बल जो है ये कहा जाता है केंद्र की ओर लगने वाले बल को जो है अभिकेंद्र बल कहा जाता है, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अहमद शाह अब्दाली के प्रथम आक्रमण के समय मुगल सम्राट निम्नलिखित में से कौन थे? तो देखिए अहमद शाह अब्दाली के प्रथम आक्रमण के समय जो मुगल सम्राट थे वो थे मोहम्मद शाह रंगीला थे, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बक्सर का युद्ध जो कि सत्रह चौंसठ में हुआ था, तो उस समय दिल्ली का शासक कौन था? तो देखिए उस समय जो दिल्ली का शासक था वो था शाह आलम द्वितीय, ठीक है, शाह आलम द्वितीय जो था ये बक्सर के युद्ध के समय दिल्ली के शासक था, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर या फिर बहादुर शाह द्वितीय थे, उनके पिता का क्या नाम था? तो देखिए उनके पिता का जो नाम था वो था अकबर शाह द्वितीय, और उनके माता का क्या नाम था? तो देखिए उनके माता का नाम ये था लाल बाई, ठीक है, लाल बाई जो था उनके माता का नाम था और उनके पिता का नाम अकबर शाह द्वितीय था, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरित क्रांति भारत के किस पंचवर्षीय योजना के दौरान आरंभ की गई थी? तो देखिए हरित क्रांति जो है ये भारत के तीसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान जो है प्रारंभ की गई थी, ठीक है। तीसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल कब से कब तक रहा था? तो देखिए तीसरी पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल ये उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ तक रहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरित क्रांति का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से किसके उत्पादन में वृद्धि करना था? तो देखिए हरित क्रांति का जो मुख्य उद्देश्य था वो खाद्यान्नों के उत्पादन में वृद्धि करना था, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस देश की क्रिकेट टीम ने 2020 में पहली बार अंडर 19 विश्व कप जीता है? तो देखिए 2020 में पहली बार ये बांग्लादेश की क्रिकेट टीम ने अंडर 19 विश्व कप जीता है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेत्र गोलक की आकृति लगभग गोलाकार होती है तथा इसका व्यास निम्नलिखित में से कितना होता है? तो देखिए इसका व्यास जो है ये होता है लगभग 2.3, कितना होता है? 2.3 जो है इसका व्यास होता है, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कॉर्निया के पीछे एक संरचना होती है उसे निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो देखिए कॉर्निया के पीछे एक संरचना होती है उसे परितारिका कहा जाता है, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सामान्य ताप तथा दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन निम्नलिखित में से कितना होता है? तो देखिए सामान्य ताप तथा दाब पर किसी गैस के एक मोल का जो आयतन होता है वो होता है 22.4 लीटर। कितना होता है? 22.4 लीटर होता है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। परमाणु के अंदर न्यूट्रॉन की उपस्थिति की खोज निम्नलिखित में से किसने की थी? तो देखिए परमाणु के अंदर न्यूट्रॉन की उपस्थिति की खोज जो है ये की थी जेम्स चैडविक ने, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मुगल बादशाह रंगीला के नाम से जाना जाता है? तो देखिए रंगीला के नाम से ये जाना जाता था मोहम्मद शाह, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह का मूल नाम रोशन अख्तर था? तो देखिए रोशन अख्तर जो था ये मोहम्मद शाह का मूल नाम था, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। औरंगजेब की मृत्यु के उपरांत सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला बादशाह निम्नलिखित में से कौन था? तो देखिए औरंगजेब की मृत्यु के उपरांत सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला जो बादशाह था वो था मोहम्मद शाह था, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नादिर शाह का आक्रमण निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के काल में हुआ था? तो देखिए नादिर शाह का जो आक्रमण हुआ था वो हुआ था मोहम्मद शाह के शासनकाल में, ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नादिर शाह ने भारत पर निम्नलिखित में से कब आक्रमण किया था? तो देखिए नादिर शाह ने भारत पर जो आक्रमण किया था वो किया था 16 फरवरी सत्रह सौ उनतालीस को, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने किस भारतीय हॉकी खिलाड़ी को 2019 का सर्वश्रेष्ठ हॉकी खिलाड़ी चुना है? तो देखिए, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने ये भारतीय खिलाड़ी मनप्रीत सिंह को जो है 2019 का सर्वश्रेष्ठ हॉकी खिलाड़ी चुना है, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस तिथि को प्रत्येक वर्ष विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है? तो देखिए, विश्व रेडियो दिवस ये मनाया जाता है तेरह फरवरी को, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस निम्नलिखित में से किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए, भारत में राष्ट्रीय महिला दिवस जो है ये मनाया जाता है तेरह फरवरी को, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। और यदि एग्जाम में पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है ये मनाया जाता है आठ मार्च को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन 2020 का आयोजन निम्नलिखित में से किस शहर में किया गया था? तो देखिए, ई गवर्नेंस पर राष्ट्रीय सम्मेलन 2020 का जो आयोजन किया गया था वो किया गया था मुंबई में, ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। टंगस्टन का गलनांक निम्नलिखित में से कितना डिग्री सेल्सियस होता है? तो देखिए, टंगस्टन का जो गलनांक होता है वो होता है तैंतीस सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेल अपने सिरों के बीच विभवांतर उत्पन्न करता है, इस विभवांतर को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो देखिए, इस विभवांतर को ये कहा जाता है वोल्ट, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब निम्नलिखित में से कौन बनाता है? तो देखिए, रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब जो है ये बनाता है अभिनेत्र लेंस, ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य का प्रकाश सात वर्णों से मिलकर बना है, यह विचार किस वैज्ञानिक के दिमाग में आया था? तो देखिए, यह विचार जो था ये न्यूटन के दिमाग में आया था, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंद्रधनुष सदैव किस दिशा में बनता है? तो देखिए, इंद्रधनुष जो है यह सदैव सूर्य के विपरीत दिशा में बनता है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य हमें वास्तविक सूर्योदय से लगभग कितने मिनट पूर्व दिखाई देने लगता है? तो देखिए, सूर्य हमें वास्तविक सूर्योदय से लगभग ये दो मिनट पूर्व जो है दिखाई देने लगता है, ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व भर में निम्नलिखित में से किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय दलहन दिवस मनाया जाता है? तो देखिए, विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय दलहन दिवस ये मनाया जाता है दस फरवरी को। कब मनाया जाता है? दस फरवरी को मनाया जाता है, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम निम्नलिखित में से क्या रखा गया है? तो देखिए डब्ल्यू एच ओ के द्वारा कोरोना वायरस का जो आधिकारिक नाम रखा गया है वो रखा गया है कोविड नाइन्टीन। क्या रखा गया है? कोविड नाइन्टीन रखा गया है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस तिथि को विश्व यूनानी दिवस मनाया जाता है? तो देखिए विश्व यूनानी दिवस ये मनाया जाता है ग्यारह फरवरी को। ठीक है, ये करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विद्युत धारा का एक मात्रक जिसे एम्पियर कहा जाता है, इस मात्रा को किस वैज्ञानिक के नाम पर रखा गया है? तो देखिए इस मात्रा को ये आंद्रे मैरी एम्पियर के नाम पर रखा गया है। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपने फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है, निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? तो देखिए ये कहलाती है समंजन कहलाती है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ध्वनि गति सबसे तेज किस माध्यम में चलती है? तो देखिए ध्वनि गति जो है ये सबसे तेज ठोस माध्यम में चलती है। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लेंस का केंद्रीय बिंदु निम्नलिखित में से क्या कहलाता है? तो देखिए लेंस का जो केंद्रीय बिंदु कहलाता है वो कहलाता है प्र, प्रकाशिक केंद्र। ठीक है, बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है, इस झिल्ली को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो देखिए इस झिल्ली को ये कहा जाता है कॉर्निया। ठीक है, डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसके कारण नाभिकीय विखंडन एक क्रिया होती है? तो देखिए नाभिकीय विखंडन की जो क्रिया होती है वो होती है न्यूट्रॉन के कारण। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वायु में पीतल का रंग फीका पड़ जाता है? तो देखिए वायुमंडल में यह हाइड्रोजन सल्फाइड के उपस्थिति के कारण जो है वायु में पीतल का रंग जो है फीका पड़ जाता है। ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी भारत से निकलकर पाकिस्तान में जाती है? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए सतलज, घाघरा, बेतवा या फिर ताप्ती। तो दोस्तों आप इसका आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप इनमें से कितने क्वेश्चन सही कर पाएँ ये भी कमेंट्स में बताएं। और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है इसे भी ऑन कर दें। ठीक है, thanks for watching.